Hello champions, welcome back to Let's Score100। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि Case Based Questions को कैसे सॉल्व करें कि उसमें 12 ऑन 12 मार्क्स हम ला पाएं। जी हाँ, क्योंकि क्वेश्चन जो आते हैं केस बेस्ड, जो Case Based Questions होते हैं वो एक तरीके के ना फ्री के मार्क्स होते हैं, एंड Case Based Question को सॉल्व करना is very much like solving English का कॉम्प्रिहेंशन, जो आप लोग सॉल्व करके आ चुके हो, राइट। बट ये ना, ये इतना आसान भी नहीं होता है। मोस्टली क्या होता है Case Based Questions में कि आ, दो वन मार्कर होते हैं और एक, एक जो होता है टू मार्कर होता है। बेसिकली फोर फोर मार्क के थ्री होते हैं। बट प्रॉब्लम ये होती है कई बार केस बेस्ड जो पैसेज दिया होता है उसके नीचे जो क्वेश्चन होता है, दो क्वेश्चंस के आंसर तो आपको इजीली मिल जाएंगे, बट एक ना एक क्वेश्चन ऐसा जरूर होगा जिसका आंसर उस पैसेज में दिया ही नहीं होगा। तब उसको कैसे सॉल्व करें, आइए इन्हीं सब बातों पर चर्चा करते हैं और इसे समझते हैं कैसे हम लोग कर सकते हैं। So point number one, case based questions को सॉल्व करने का सबसे पहला, पहली तरकीब क्या है, देखिए ध्यान से सुनिए। अब तो बोर्ड का एग्जाम आप लोगों के लिए कोई नई बात तो रह नहीं गई, आप लोग जानते हैं 15 मिनट्स का रीडिंग टाइम मिलता है। तो जब सेवन्थ मार्च को आप लोग Social Studies का एग्जाम देने जाएंगे तो सबसे पहले क्या करना है, ये देखिए, सबसे पहले ये जो आपको ten fifteen, ten fifteen A M पे आपको आपका क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। और ten fif-, ten fifteen A M, ध्यान से देखिए प्लीज, टेन फिफ्टीन ए एम से लेकर के टेन थर्टी आप कुछ लिख नहीं सकते, क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा। तो ये जो 15 मिनट्स मिलते हैं, मिल रहे हैं हर क्वेश्चन पेपर में, तो इसको आपको Case Based Question को सॉल्व करने में यूटिलाइज करना है। एटलीस्ट एक Case Based Question तो आप 15 मिनट में सॉल्व कर ही लोगे, राइट। तो वो जो 15 मिनट्स मिल रहे हैं उसको यूटिलाइज करिए। अब दूसरा हम तरकीब बोल सकते हैं Case Based Question को सॉल्व करने की। दूसरी तरकीब ये है कि देखिए दो अप्रोच होते हैं Case Based Question को सॉल्व करने के लिए, दो अप्रोच होते हैं। Approach number one, approach number one ये बोलता है कि पहले क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, उसके बाद आप पैसेज को पढ़िए। और अप्रोच नंबर टू, मैं केस बेस्ड, Case Based Questions की बात कर रहा हूं। दूसरा अप्रोच ये करता है कि भाई पहले आप पैसेज को पढ़ लो, उसके बाद आप क्वेश्चंस को पढ़ो। देखिए ये दोनों अप्रोचेस ही, दोनों के दोनों अप्रोचेस बिल्कुल सही हैं। इट डिपेंड्स कि आपको क्या सूट करता है, राइट। तो डिपेंडिंग ऑन योर सूटेबिलिटी आप इन दोनों में से कोई भी अप्रोच अपना सकते हैं। अगर आप श्योर नहीं है तो मैं आपको तरीका बताता हूं। अब भी हमारे पास आज कितनी तारीख है, आज थ्री, थर्ड मार्च है, हमारे पास भी four five six, we have three days. तो आप दोनों अप्रोच अप्लाई करके देख लो, राइट। अब, अब आप कहोगे सर, आ, मैं आपको एक, आज एक ऐसा सोर्स बताने वाला हूं जहां पे आपको पिछले साल के पूरे सारे सेट्स के क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे। आ, जो अपना जो जिन बच्चे जो बच्चे फेल हो जाते हैं ना उनका कॉम्प्लीमेंट्री आ जाता है, तो वो भी क्वेश्चन पेपर्स आपको वहाँ से मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात है कि क्वेश्चन पेपर के साथ साथ आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा, सो दैट आप चेक कर सकें, प्रैक्टिस करके चेक कर सकें कि कितनी इंप्रूवमेंट हो रही है। और जब आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, केस बेस्ड क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, फिर पैसेज में आंसर ढूंढेंगे, जिनका आंसर आपको नहीं पता चलेगा आप you can go back to the answer जो दिए हुए हैं वहां से देख सकते हैं। एंड अगर आप अगर आप ten ten to twelve sets अगर आप सॉल्व कर लेते हैं, आई गारंटी यू कि आपको आउट ऑफ ट्वेल्व मिनिमम टेन पाने से कोई रोक ही नहीं सकता। लेकिन अगर अगर आपने चैप्टर एनसीईआरटी पढ़ रखी है तो आई गारंटी यू कि you will definitely get twelve on twelve in case based questions. चलिए आगे देखते हैं क्या करना है हमें। अगली स्लाइड पर हम जाते हैं। ये देखिए जो क्वेश्चन नंबर, ये सेक्शन ई होता है, सेक्शन ई होगा और इसमें आपको question number thirty four, question number thirty four, question number thirty five and question number thirty six, और ये सभी फोर फोर मार्क्स के होंगे। जैसे देखिए, ये देखिए थ्री क्वेश्चंस होंगे और सारे फोर मार्क्स के होंगे, राइट। अब देखिए ध्यान से देखिए, ये अपना पैसेज हो गया और पैसेज के नीचे आपका क्वेश्चन। तो नॉर्मली आपको दो क्वेश्चंस के आंसर तो आपको इसी में मिल जाएंगे, इस पैसेज में ही मिल जाएंगे। अच्छा हाँ, एक चीज और, इस पैसेज की कम से कम दो रीडिंग लगाइए। अगर आप पैसेज की दो रीडिंग लगाओगे तो डेफिनेटली आप उसको और बेहतर कर पाओगे, राइट। और अगर आपने पहले एनसीईआरटी पढ़ रखी है तो डरने की कोई जरूरत नहीं। दो के तो आंसर इस पैसेज में ही मिल जाएंगे आपको, इस इस पैसेज में ही दो क्वेश्चन के आंसर मिलेंगे आपको, बाहर जाने की जरूरत। बट एक क्वेश्चन ऐसा होगा जो अगर आपका चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ा, आप तभी कर पाएंगे उसको, है ना। तो उसके लिए क्या करना है कि अभी हमारे पास काफ़ी समय है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करके देख लीजिए। अब देखिए question number thirty five, thirty four, thirty five and thirty six, four three the twelve, दो दो वन मार्कर आते हैं और एक टू मार्कर। अगेन आप देख सकते हैं दो वन मार्कर आते हैं और एक टू मार्कर आता है, राइट। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये कहां से हम पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हैं, और उसके आंसर शीट भी दी हुई है। तो जिस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप आंसर खोल करके देख सकते हैं एंड यू कैन लर्न कि कैसे केस बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व करना है, है ना। तो सोर्स ये रहा, आप गूगल पे जाएं, ये टाइप करें, राइट। टाइप करने के बाद जैसे ही आप सर्च पे डालोगे तो थर्ड प्लेस पे आपको थर्ड प्लेस पे आपको एडू एडू कार्ट एडू कार्ट की वेबसाइट मिल जाएगी। एडू कार्ट की वेबसाइट पे जा करके टोटल आपको 18 set 18 sets of question paper मिलेंगे, पूरे 18 सेट्स। आप उसमें से केवल 10 to 12 sets, 10 to 12 sets, 10 to 12 का मतलब पता है कि अगर आप 10 सेट भी सॉल्व करते हैं तो एक सेट में थ्री केस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, थर्टी। अगर आप थर्टी केस बेस्ड क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व कर लोगे ना आई गारंटी यू कि 12 आउट ऑफ 12 आप डेफिनेटली पाएंगे, क्योंकि चैप्टर तो आप लोग तैयार ही कर रहे हो ना। तो आज के लिए इतना ही। इस तरह की यूज़फुल वीडियो दोस्तों मैं बनाता रहता हूँ, इसलिए वीडियो को ज़रूर लाइक करें सो दैट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much.